इंडी गठबंधन को लेकर बीजेपी ने जो भविष्यवाणी की थी वो सच होती हुई दिखाई दे रही है। बीजेपी ने कहा था कि लोकसभा चुनाव के बाद इंडी गठबंधन बिखर जाएगा और जी हां, इस बार इंडी गठबंधन टूट गया है, बिखर गया है। इंडी गठबंधन के बिखराव को लेकर बड़े-बड़े नेताओं ने ऐलान कर दिया है। अखिलेश यादव इंडी गठबंधन से अलग हो गए, तो वहीं तेजस्वी यादव इंडी गठबंधन से अलग हो गए। आम आदमी पार्टी इंडी गठबंधन से अलग हो गई है। मतलब लगातार वाम दल भी इंडी गठबंधन से अलग हो गई है। और अंदर की खबर हम बताएंगे कि इंडी गठबंधन के अलग होने के बाद राहुल कैसे अलग थलग पड़ गए हैं। हमारे साथ अंदर की खबर के लिए हमारे प्रधान संपादक सुनील राउत जी हैं। सर, इंडी गठबंधन टूट गया है, बिखर गया है, सभी साथी छोड़ रहे हैं और बड़े-बड़े नेताओं ने तो ऐलान भी कर दिया है।
नहीं देखिए नीतीश, ऐसा है कि ये बात हम लोग कह सकते हैं, लेकिन राहुल गांधी congress पार्टी ये बात नहीं कहेगी।
हम्म। हम्म।
चुनाव एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे, लेकिन फिर भी इंडी गठबंधन है।
हम्म। बिल्कुल।
ये परिभाषा है इंडी गठबंधन की। जबकि कोई भी गठबंधन होता है, वो गठबंधन गठबंधन तब तक माना जाता है कि न सिर्फ केंद्र में बल्कि राज्य में भी आप मिलकर चुनाव लड़े तो आपका गठबंधन है।
जी। हम्म। हम्म।
या तो फिर उसको ये कही कि नहीं सिर्फ केंद्र में हमारा गठबंधन है, राज्यों में हम एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं।
हम्म।
अब हाल फिलहाल के चुनाव में आप देखिए, अखिलेश यादव सबसे बड़े यूपी के दो लड़के, बड़ी पार्टी congress के बाद अगर कोई है लोकसभा में तो वो अखिलेश यादव की पार्टी।
जी। हम्म। हम्म। अखिलेश यादव पार्टी है।
तो अखिलेश यादव जो है उन्होंने तो आंखें दिखा दी है, गठबंधन से एक तरह से अलग हो गए वो।
हम्म। हम्म।
अब खबर यह है कि congress ने ऐलान कर दिया है कि यूपी में उपचुनाव नहीं लड़ेंगे क्योंकि सीटें ही नहीं दे रही थी।
हम्म। हम्म।
तो बोला ठीक है जी, तुम ही लड़ लो अखिलेश सारी सीटों पर, या, या फिर हम सारी सीटों पर लड़ेंगे।
जी।
अब अखिलेश ने जिस तरह से महाराष्ट्र में अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया बिना सूची के, अकेले, उन्होंने एक तरह से अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया।
हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में उन्होंने congress के खिलाफ अपना उम्मीदवार उतार दिया है।
हम्म।
तो इसको क्या माना जाए? क्या अखिलेश यादव इंडी गठबंधन में है? है तो फिर congress के खिलाफ उन्होंने उम्मीदवार क्यों उतारा? ये बड़ा सवाल है।
लेकिन congress वाले और अखिलेश यादव भी कहेंगे कि हम तो इंडी गठबंधन के हिस्सा हैं, वो तो बोलने के लिए बोलेंगे।
मैं जनता यही समझती है ना, जनता के बीच सारी राजनीतिक लड़ाई जो होती है नीतीश, वो परसेप्शन की होती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
आपके जनता के बीच में परसेप्शन क्या जा रहा है? सिर्फ अखिलेश यादव की बात नहीं है। दो दिन पहले आरजेडी ने बिहार में धमका दिया, अपने कहा कि जी 24 घंटे का टाइम है आपके पास, सीटें दे दीजिए 10-12, नहीं तो हम अकेले चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
अब ये बात खत्म ही नहीं हुई थी कि सीपीआईएम जो है उसने अपने उम्मीदवारों का ऐलान भी कर दिया।
बिल्कुल, बिल्कुल।
उन्होंने कहा कि हम इंडी गठबंधन से बाहर हो गए बोलकर, उन्होंने कहा हम जी आपके गठबंधन के साथी नहीं है, हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, आप हमारी बात नहीं सुन रहे हैं, आपको चुनाव की तारीख आ गई, नामांकन की तारीखें निकल गई है।
हम्म। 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 हम्म।
अब इसमें मजेदार एक बात और है, अगर आप कह रहे कि आप इंडी गठबंधन में, क्या उद्धव ठाकरे आपके साथ है?
हम्म।
आप कहेंगे जी बातचीत चल रही है, लेकिन मैं अंदर की खबर आपको बता रहा हूं कि उद्धव ठाकरे ने अपने कई कैंडिडेट्स को फॉर्म ए बी अलॉट कर दिया है और फॉर्म ए बी देने के बाद नामांकन की तैयारी कर ली उन प्रत्याशियों ने।
हम्म। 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 जी।
तो अगर आपका गठबंधन है तो आपके गठबंधन में बिना सहमति के, बिना संस्तुति के आप उद्धव ठाकरे ने ए बी फॉर्म कैसे दे दिए?
हम्म। हम्म।
उद्धव ठाकरे से आपकी बात नहीं बन रही है, आपकी बात आरजेडी से नहीं बन रही है, आपकी बात सीपीआईएम से नहीं बन रही है। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल कह चुके हैं कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, हमें हमें जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
अखिलेश यादव आपसे अलग हो चुके हैं, तो आपके साथ है कौन? इंडी गठबंधन क्या सिर्फ एक नाम है या साथ में मिलकर चुनाव लड़ेंगे? तो क्यों न माना जाए कि इंडी गठबंधन टूट चुका है, बिखर चुका है और congress पार्टी इस बीच, इस इंडी गठबंधन के चक्रव्यूह में अकेली है और अभिमन्यु बनकर राहुल गांधी बीच में खड़े हुए हैं।
तो क्या सर हरियाणा हार के बाद इस प्रकार के फैसले लिए जा रहे हैं, उनके सहयोगी उनसे नाराज हैं, उनके सहयोगी congress से पूरे तल्ख अंदाज में बातचीत कर रहे हैं?
नहीं देखिए, मैं वही कह रहा हूं कि एक जो गुब्बारा फुलाया गया था वो गुब्बारा फूट चुका है और जो एक बड़ा जननायक, जननेता राहुल गांधी को बनाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन जिस तरह के बयानबाजी राहुल गांधी करते हैं, वो अपनी बयानबाजी की वजह से अपने ही गुब्बारे में उन्होंने सुई लगा ली है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब झारखंड में गए और झारखंड में वो क्या कराए, झारखंड में पूरा का पूरा चुनाव बीजेपी के पाले में दे के आ गए, वो एक तरह से वॉकओवर दे के आ गए।
जी। हम्म।
उन्होंने आदिवासियों की बात की, कहा कि आदिवासियों के बारे में किताबों में पढ़ाया नहीं जाता, पंद्रह लाइन लिखी हुई है और उनके वीरों को सम्मान नहीं दिया गया, उनके जो महान लोग थे उनको सम्मान नहीं दिया गया।
हम्म।
बीजेपी ने कहा भाई किसने नहीं दिया, शिक्षा नीति तो आपने बनाई थी ना, तो that means कि आप अपने दादा परदादाओं की पोल खोल रहे हैं और ये बात सच है कि आदिवासियों को नहीं मिला, तो भारतीय जनता पार्टी ने इस मुद्दे को लपक लिया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो राहुल गांधी इस तरह से अपनी बयानबाजी के जरिए ही नुकसान पहुंचाते, ये बात समझ में आ गया।
हम्म।
उधर जेएमएम में भी नाराजगी बताई जा रही है कि congress से नाराज चल रहे जिस तरह के वो वहां पर सीट बंटवारे में लेकर, क्योंकि congress कह रही थी कि भाई आपके इसमें से हम तो इतनी सीटों पर लड़ेंगे।
जी। हम्म।
हालांकि अब congress बैकफुट पर आती दिख रही है, हर जगह पर बैकफुट पर आती हुई दिख रही है, महाराष्ट्र लेकर सब जगह पर, क्योंकि उसको बैकफुट पर आना पड़ेगा।
जी। हम्म। हम्म।
अगर वो बैकफुट पर नहीं आएगी तो गठबंधन जो है वो टूट जाएगा।
हम्म।
अभी खबर यह है कि न सिर्फ इस चुनाव के लिए नीतीश, मैं ये भी बता दूं आपको कि आने वाला बिहार का चुनाव हो 2025 का, दिल्ली के चुनाव हो या फिर उत्तर प्रदेश का चुनाव हो, इन चुनावों में भी राहुल गांधी और congress पार्टी के साथ न यूपी के दो लड़के आपको नजर आएंगे, न बिहार के दो लड़के नजर आएंगे।
हम्म। दिल्ली का, हम्म। हम्म। हम्म।
बिहार में भी तेजस्वी यादव, अंदर की खबर है ये, अभी हमारे कुछ आरजेडी के सूत्रों से बातचीत चल रही है, आरजेडी के जो नेता हैं उनसे बातचीत अब जब हम करते हैं तो वो उनका दर्द साफ झलक रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो कह रहे हैं कि तेजस्वी को हमको मुख्यमंत्री बनाना है आने वाले वक्त में बिहार में, और उसके लिए हवा हवाई करने से नहीं हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जैसे हवा हवाई प्रधानमंत्री बनाना है, प्रधानमंत्री बनाना है, प्रधानमंत्री बनने के लिए जमीन पर काम करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
तो कह रहे कि हम तो लगे हुए हैं, हमारे क्षेत्र की, हमारे दावेदारी की जो सीटें हैं उस पर हम लगे हुए हैं, लेकिन कह रहे हैं कि congress पार्टी नगण्य है, बिहार में काम ही नहीं कर रही है congress पार्टी।
हम्म। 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 हम्म।
तो कह रहे हैं कि अपनी जमीन अगर आप आज मजबूत नहीं करेंगे और कल जब सीटों का बंटवारा होगा तब आप कहेंगे जी सौ सीटें दे दीजिए, डेढ़ सौ सीटें दे दीजिए, तो कहे कि हम कैसे दे दे।
हम्म।
तो ये बिहार के नेताओं के, जो आरजेडी के नेता हैं, उनके सुर है और अभी से तलखी नजर आ रही है कि भैया ये congress पार्टी जो है इनको रखा जाए साथ में या ना रखा जाए, क्योंकि इनका तो ग्राउंड पे नेटवर्क ही नहीं है।
उत्तर प्रदेश में सर उपचुनाव के बीच एक पोस्टर आज लगाया गया है, उस पोस्टर में लिखा लिखा गया है अखिलेश यादव का तस्वीर लगाकर कि 27 का सत्ताधीश।
हाँ बिल्कुल, मैं क्या कह रहा हूं कि यही उत्तर प्रदेश में भी होने वाला है।
हम्म।
अंदर की खबर है, जैसे इस उपचुनाव में अभी आपने देखा उसका ट्रेलर था, पूरी पिक्चर 27 में दिखेगी कि आप congress की जमीन ही नहीं है उत्तर प्रदेश में और आपने अखिलेश के कंधे पे बैठकर सीटें हासिल कर ली, ये अखिलेश यादव भी जानते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
congress का वोट बैंक है नहीं, congress की जमीन है नहीं, तो आप यूपी उपचुनाव में पांच सीटें मांग रहे थे, आपको दी अखिलेश ने दो कि लड़ना है तो लड़िए और इस पर भी आप अपना साबित तो करिए दमखम, तब तो आगे की बात की जाए।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और अखिलेश जिस तरह से नाराज बताए जा रहे हैं, महाराष्ट्र में जिस तरह से अकेले चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, एमपी में जिस तरह से उन्होंने उम्मीदवार उतारा है, ये अंदर की खबर मैं आपको बता रहा हूं कि 27 में हो सकता है कि राहुल गांधी को साथ न रखे और अकेले चुनाव मैदान में जाए, बाकी और कोई वो समीकरण देखे, लेकिन राहुल गांधी को साथ नहीं लेंगे, इस बात पर भी मंथन सपा के भीतर भी चल रहा है।
हम्म। हम्म। आखिर क्या वजह है सर कि जब प्रधानमंत्री का चुनाव आता है या लोकसभा का चुनाव आता है तो सभी विपक्षी दल एक मंच पर हाथ खड़ा करके एकजुटता का संदेश लेकर आते हैं, लेकिन जैसे ही क्षेत्रीय चुनाव विधानसभा के हो या लोकल लेवल का जो भी इलेक्शन आता है, ममता कहती है भैया हम नहीं लड़ेंगे, अखिलेश कहते हैं राहुल जी हम आपके साथ नहीं लड़ेंगे, उधर तेजस्वी जी अब आंख दिखा रहे हैं, तो लगातार अरविंद केजरीवाल बोलते हैं कि हम आपके साथ नहीं लड़ेंगे।
हम्म, हम्म।
तो क्या संदेश देते हैं और क्या इसके मायने समझा समझा जा सकता है?
नहीं देखिए, लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में फर्क है।
जी।
विधानसभा चुनाव हर जो क्षेत्रीय दल है, लोकसभा चुनाव में वो क्षेत्रीय दल जानता है कि मेरा उम्मीदवार प्रधानमंत्री नहीं बन सकता, वही समझता है, लेकिन वो ये जानता है कि अगर किसी केंद्रीय दल जो बड़ा दल है उसके कंधे पर मैं सवार हो जाऊंगा तो मेरी जो यहाँ ताकत है उसमें थोड़ा इजाफा हो जाएगा और थोड़ी मोड़ी सीटें हम ज्यादा जीत लेंगे लोकसभा।
हाँ। हम्म। हम्म। लेकिन एनडीए अगर केंद्र में लड़ती है सर, लोकसभा में तो साथ लड़ती है, तो वही एनडीए विधानसभा में भी साथ लड़ रही है, एनडीए पार्टी।
बिल्कुल नहीं नहीं, लेकिन उसमें जो सीटों का गणित होता है, देखिए भारतीय जनता पार्टी का सीधा आप देखेंगे, भारतीय जनता पार्टी में congress में यही फर्क है।
हम्म। हम्म।
महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है, कह रहे कि जी एकनाथ शिंदे बड़े भाई है, लेकिन सबसे ज्यादा सीटों पर चुनाव वो लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
शिवसेना ये बड़े भाई शिवसेना है, लेकिन लड़ते थे बीजेपी सबसे ज्यादा सीटों पर।
हम्म।
किस राज्य में आप देखें कि भारतीय जनता पार्टी सेकंड पार्टी है, सबसे ज्यादा सीटों पर बीजेपी लड़ती है, उसके बाद अपने सहयोगियों को सीटें देती है, लेकिन सहयोगियों को पूरा सम्मान देती है।
जी।
सरकार बनने के बाद उनको या तो डिप्टी सीएम बना देगी या उनके आ, खुद अपने नेता को डिप्टी सीएम बनवा देगी, सीएम एकनाथ शिंदे को बना दिया।
और उनके नेताओं को पूरा मंत्री पद देना, उनका ख्याल रखना, एक गठबंधन का धर्म जो होता है उसको पूरा भारतीय जनता पार्टी निभाना जानती है।
जी। हम्म। हम्म।
congress के साथ समस्या यह है कि जो क्षेत्रीय दल है, अब क्षेत्रीय दल क्षेत्र में उसकी ताकत मजबूत है तो वो नहीं चाहेंगे ना कि congress पार्टी वहां घुसकर उसके बेस को खत्म कर दे।
जी।
अगर congress पार्टी उत्तर प्रदेश में मजबूत होती है तो नुकसान किसका होगा?
तो फिर किस बात का दोस्ती?
मैं वही कह रहा हूं, मैं ये सवाल आपसे पूछ रहा हूं और ये जनता सवाल है कि अगर उत्तर प्रदेश में congress मजबूत, माफ करिएगा, congress मजबूत होती है, नुकसान किसका है?
हम्म। हम्म। हम्म।
अखिलेश यादव का।
बिल्कुल।
वो अखिलेश यादव की जमीन खाएंगे।
हम्म।
congress अगर मजबूत होती है यूपी में तो अखिलेश की जमीन, बीजेपी की जमीन थोड़ी खाएगी congress.
हम्म। हम्म।
बीजेपी का अपना वोट बैंक है, छिटकेगा दो चार परसेंट पांच परसेंट, ज्यादा जमीन तो अखिलेश की जाएगी ना।
हम्म। जी। जी।
बिहार में अगर मजबूत होती है congress पार्टी तो किसकी जमीन खाएगी?
हम्म।
आरजेडी की जमीन खाएगी।
बिल्कुल। हम्म।
जिस राज्य में congress जाएगी, क्योंकि ये जो क्षेत्रीय दल बने हैं ये congress से टूट के ही बने हैं और congress के पुराने साथी रहे, चाहे आरजेडी की बात कर लें, हम लालू की बात कर लें, ममता की बात कर लें, ये सब congress से टूट कर बने हुए हैं।
हम्म। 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 पुराने साथी रहे। हम्म। हम्म। एनसीपी की बात कर लें।
एनसीपी की बात कर ले शरद पवार की, तो ये उनका वोट बैंक तो वही है ना।
हम्म। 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 हम्म।
अब आप इसीलिए congress पार्टी को क्षेत्रीय जो दल है वो अपने यहाँ ज्यादा पनपने नहीं देना चाहते हैं और congress पार्टी चाहती है कि वो वहां पर बड़े भाई की भूमिका में जैसे बीजेपी वैसे जाए, और इसीलिए ये सारा क्लेश शुरू होता है।
जी। हम्म।
लेकिन उसको आपको एक रणनीतिक तरीके से कैसे आप संभाले, वो चाणक्य की एक कमी है आपके पार्टी में, तो वो समझ में आ जाता है।
हम्म। हम्म।
और फिर उसके नतीजा ये होता है कि वो तिकड़मबाजी शुरू हो जाती है, मल्ल युद्ध शुरू हो जाता है, वो उसको पटकनी देता है, वो उसको पटकनी देता है, और अंत में है कि गठबंधन जी है जो, जो हम टूट गए, हम अकेले लड़ेंगे। तो ये इससे फिर जनता के बीच में जो परसेप्शन है वो बहुत गलत परसेप्शन जाता है।
हम्म। हम्म।
बहुत ये जनता समझ जाती है कि यार ये गठबंधन नहीं चला पा रहे, ये देश और राज्य क्या चला पाएंगे, और फिर उसके नतीजे जो आते हैं वो हरियाणा की तरह आते हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि लगातार अलग-अलग राज्यों में इंडी गठबंधन के जो सहयोगी हैं राहुल गांधी को आंखें दिखा रहे हैं, इससे यही साफ पता चलता है कि इंडी गठबंधन में अब कुछ भी नहीं बचा। इंडी गठबंधन पूरी तरीके से अब टूट चुकी है, ध्वस्त हो चुकी है। इस विश्लेषण पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी देश और दुनिया की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।